पूड़े में NIA की कारवाई के खिलाफ गैर कानूनी तरीके से विरोध प्रदर्शन करने वाले PFI के 70 लोग खिलाफ पुलिस ने मामला दर्च किया है इसके साथ ही रियास सेद नाम के एक शक्स को हिरासत में ले लिया गया है दरसल पॉपलर फ्रंट ओफ इंडिया के कारेकरताओं ने जिला कलेक्टर के ओफिस के सामने जमा होकर प्रदर्शन किया था आरोप है कि इस दोरान PFI के कारेकरताओं ने पाकिस्तान जिन्दाबाद और अल्लाहु अकबर के नारे लगाए बता दें कि PFI के खिलाफ महराश्ट समेथ 11 राज्यों में NIA की पिछले 3 दिनों से चल रही कारेवाई को Operation Octopus नाम दिया गया है NIA इन कारेवाईयों को ED, ATS, GST और पुलिस के साथ मिलकर अंजाम दे रही है देश भर में 22 सितंबर को हुई चापे मारी में करीब 106 लोगों को पकड़ा गया था महराश्ट में ही करीब 20 ठिकानों पर चापे मारी कर 20 लोगों को पकड़ा गया फिलहाल पकड़े गए PFI कारेकरताओं से पूछताच की जा रही है